नमस्कार दोस्तों, आज की वीडियो में हम देखने वाले हैं FORCE TRAVELLER DELIVERY VAN को, जिसका मॉडल नेम है 4020। सबसे पहले देखते हैं इस गाड़ी के हेडलैम्प्स को। इस गाड़ी में आपको dual chamber halogen based headlamps मिलते हैं, जो रात में आपको काफ़ी अच्छी रोशनी प्रदान करते हैं। हेडलैम्प्स के अपर सेक्शन में आपको एलईडी बेस्ड टर्न इंडिकेटर्स मिलते हैं। गाड़ी के फ्रंट डिजाइन में काफ़ी शानदार काम किया गया है फोर्स मोटर्स की तरफ से। आपको फ्रंट साइड में शानदार ग्रिल देखने के लिए मिल जाती है और फोर्स का लोगो भी यहाँ पर लगा हुआ है। फ्रंट बम्पर को ब्लैक पेंटेड रखा गया है और यहाँ पर थ्री एम की रिफ्लेक्टर टेप है और नीचे साइड में आपको फॉग लैम्प के लिए स्पेसिंग दी गई है। यहाँ पर नंबर प्लेट माउंटिंग के लिए दो स्क्रूज दिए गए हैं और कुछ इस प्रकार इस गाड़ी का लुक आता है। और यहाँ पर एक टोइंग का हुक भी आपको दिया गया है, जिसकी मदद से गाड़ी को आपातकालीन परिस्थिति में गाड़ी को टो कर सकते हैं। और इसके अलावा गाड़ी के फ्रंट विंडस्क्रीन की बात करें, इस गाड़ी के फ्रंट साइड में लैमिनेटेड विंडस्क्रीन दिया गया है। और गाड़ी की वाइपर्स की बात करें तो फ्रंट साइड में आपको दो वाइपर्स दिए गए हैं वाटर स्प्रेयर्स के साथ। और इसके अलावा गाड़ी के साइड सेक्शन में F M two point six C R traveller smooth की बैचिंग भी की गई है, यहाँ पर आप देख सकते हैं। और इसके अलावा आपको यहाँ पर एक साइड इंडिकेटर भी मिल जाता है, जो गाड़ी को टर्न करते वक्त काफ़ी मददगार साबित होता है। गाड़ी के टायर सेक्शन की बात कर ले तो टायर सेक्शन की जो साइज़ है वो है two thirty five slash sixty five R sixteen. इस गाड़ी में आपको काफ़ी बड़े टायर्स मिलते हैं और यहाँ पर एक टायर साइज़ भी आपको दिख जाएगी। यहाँ पर फ्रंट साइड में रिम दिया गया है और फ्रंट साइड में आपको लीफ स्प्रिंग सस्पेंशन दिया गया है टेलीस्कोपिक शॉक ऑब्जर्वर के साथ। और काफ़ी शानदार गाड़ी का स्ट्रक्चर बनाया गया है फोर्स मोटर्स की तरफ से। यहाँ पर एक मड फ्लैप भी दिया गया है और गाड़ी का जो साइड स्ट्रक्चर है वो पूरा पेंटेड है, पूरा व्हाइट पेंट में आपको मिलेगा। आप इस पर अपने कंपनी का एडवर्टाइजमेंट भी लगा सकते हैं। और यहाँ पर आप देख सकते हैं एक साइड फुटस्टेप मिलती है आपको स्लाइडिंग डोर के नीचे। इसी के साथ साथ यहाँ पर एक, यहाँ पर दो और रियर सेक्शन में तीसरा नाइट रनिंग लैंप मौजूद है, जिसकी मदद से गाड़ी रात में आसानी से दिख जाती है। और यहाँ पर गाड़ी के स्लाइडिंग डोर के लिए गाइडवेज भी दिए गए हैं, यहाँ पर देख सकते हैं आप। गाड़ी की रियर सेक्शन की बात करें तो रियर टायर सेक्शन में आपको सिंगल टायर्स मिलते हैं और इसके अलावा यहाँ पर भी आपको रिम्स दिए गए हैं और यहाँ पर लिफ्ट सस्पेंशन का प्रावधान किया गया है, जो गाड़ी को स्टेबल रखने के लिए सक्षम है। और यहाँ पर भी आपको रियर साइड में मड फ्लैप दिए गए हैं। चलिए अब देखते हैं गाड़ी के रियर सेक्शन को। रियर सेक्शन में आप देख सकते हैं गाड़ी का रियर लुक काफ़ी अच्छा लगता है और यहाँ पर आपको डबल डोर्स मिल जाते हैं, जो आपको अच्छी खासी एक स्पेस देते हैं सामान को रखने के लिए, लोड और अनलोड करने के लिए। रियर डोर्स की बात करें तो रियर डोर्स पर आपको ग्लास भी नहीं मिलते हैं, क्योंकि ये DELIVERY VAN है, इसमें सब कुछ सील्ड होता है। और यहाँ पर आप देख सकते हैं इसका ये बड़ा इंटीरियर सेक्शन। अगर इस गाड़ी में सीट्स होते तो ये गाड़ी ट्वेंटी सीटर बस होती। इस गाड़ी के बस वेरिएंट पर भी हमने एक वीडियो बनाई है, आप उसे भी देख सकते हैं। इंटीरियर सेक्शन में आपको काफ़ी बड़ा स्टोरेज कंपार्टमेंट मिल जाता है और यहाँ पर देख सकते हैं यहाँ पर एक पार्टीशन दिया गया है, जिसकी मदद से ड्राइवर और लगेज एरिया अलग हो सके।
और यहाँ पर साइड में सील्ड पैनल दिए गए हैं, इसकी मदद से गाड़ी में वाटर लीकिंग का कोई चांस नहीं होता है और काफ़ी शानदार गाड़ी बनाई है फोर्स मोटर्स ने। फ्लोरिंग की बात करें तो फ्लोरिंग भी काफ़ी अच्छा है। टॉप साइड में आपको एक एलईडी लाइट दिया गया है, जिसकी मदद से यहाँ पर रोशनी हो सके और काफ़ी ब्राइट लाइट है और काफ़ी अच्छी है। और इसके अलावा यहाँ पर देख सकते हैं फ्लोरिंग की जो क्वालिटी है वो भी काफ़ी शानदार है। इसी के साथ साथ इस गाड़ी में आपको स्लाइडिंग डोर भी मिलता है। स्लाइडिंग डोर आप देख सकते हैं अंदर से भी इस गाड़ी में गाइड रेल लगे हुए हैं और यहाँ पर लॉक दिया गया है स्लाइडिंग डोर के लिए। और यहाँ से आप देख सकते हैं लीवर खींचकर इसका स्लाइडिंग डोर आप खोल सकते हैं, जो काफ़ी आसानी से खुल जाता है। कम से कम जगह में इस गाड़ी की अनलोडिंग आप कर सकते हैं और छोटी छोटी गलियों में भी गाड़ी जाने के लिए सक्षम है। और यहाँ पर आप देख सकते हैं इस प्रकार इस गाड़ी का स्लाइडिंग डोर बंद होता है और यहाँ पर इस प्रकार खुल जाता है। चलिए अभी बात करते हैं इस गाड़ी के नए फीचर्स की। तो इस गाड़ी में आपको ड्यूअल चैम्बर मिरर मिलता है, जिस पर आप एडजस्ट कर सकते हैं अपने हिसाब से। और एक आपको वाइड एंगल मिरर भी मिलता है, जो आपको काफ़ी बड़ा लुक देता है। चलिए अब इस गाड़ी के ड्राइवर सेक्शन की बात करते हैं। तो ड्राइवर सेक्शन में आप देख सकते हैं काफ़ी बड़ा डोर आपको मिल जाता है। यहाँ पर दो विंडोज़ दिए गए हैं, एक मैनुअल विंडो है और एक फिक्स्ड विंडो है। इसके अलावा यहाँ पर देख सकते हैं डोर पर काफ़ी अच्छी अपहोल्स्ट्री हुई है और यहाँ पर मैनुअल विंडो का आपको लीवर मिल जाता है, जिसकी मदद से विंडो अप डाउन आप कर सकते हैं। और यहाँ पर आपको एक ग्रैब हैंडल मिल जाता है और इसके अलावा यहाँ पर एक लॉक भी दिया गया है, डोर लॉक जिसे हम कहते हैं आसान भाषा में। गाड़ी में चढ़ने के लिए आपको यहाँ पर एक फुट स्टेप भी दी गई है और यहाँ पर एक नाइट लैम्प भी दिया गया है। डैशबोर्ड की बात करें तो यहाँ पर आपको एक वेंट मिल जाता है। यहाँ पर एक ग्लो बॉक्स दिया गया है जिसमें आप अपनी ज़रूरी चीज़ों को रख सकते हैं। और इसके अलावा सेंट्रल डैशबोर्ड सेक्शन में आप देख सकते हैं यहाँ पर एसी ब्लोअर का यूनिट लगा हुआ है। इसमें ब्लोअर मिलते हैं, आपको एयर कंडीशनिंग सिस्टम नहीं मिलती है। और यहाँ पर देखें तो यहाँ पर आपको 12 वोल्ट डीसी चार्जर सॉकेट मिल जाता है। और यहाँ पर ब्लोअर का कंट्रोल का स्विच है, जिसकी मदद से आप फैन स्पीड एडजस्ट कर सकते हैं। और यहाँ पर रीजनरेशन का स्विच दिया गया है और यहाँ पर हज़ार्ड लैम्प का स्विच है, देख सकते हैं। और यहाँ पर हेडलैम्प एडजस्टमेंट का स्विच है, हेडलैम्प की लेवलिंग आप एडजस्ट कर सकते हैं। यहाँ पर इस गाड़ी का शानदार steering wheel, four spoke steering wheel आपको मिल जाता है। यहाँ पर इस गाड़ी में फाइव स्पीड मैनुअल ट्रांसमिशन मिलता है, जो काफ़ी एफिशिएंट है। और गियर लेवल की पोजीशन भी काफ़ी अच्छी है। सीट्स आप देख सकते हैं, सीट्स भी काफ़ी इसमें कंफर्टेबल बनाए गए हैं। और इसके अलावा इस गाड़ी में आपको साइड में देख सकते हैं पार्किंग ब्रेक दिया गया है और यहाँ पर एक जैक भी आपको प्रोवाइड किया गया है जो स्क्रू जैक पैटर्न में आता है। यहाँ पर एक्सीलेटर, ब्रेक, क्लच और इसके अलावा यहाँ पर इस गाड़ी का इंस्ट्रूमेंट क्लस्टर जिसमें आपको आरपीएम मीटर, स्पीडोमीटर और मल्टी इंफॉर्मेशन डिस्प्ले मिल जाता है। यहाँ पर वाइपर्स के कंट्रोल से और स्टीयरिंग व्हील के राइट साइड में आपको गाड़ी के लाइट्स और ऑक्सिलरी लैंप्स के कंट्रोल्स दिए गए हैं, जिसमें हेडलैम्प्स वगैरह एडजस्ट कर सकते हैं आप। और गाड़ी के ड्राइवर साइड में भी आपको एक एयर वेंट मिल जाता है।
और अपर साइड में आप देख सकते हैं डोम सेक्शन में आपको एक डोम लाइट मिल जाता है जो भी एलईडी है। और यहाँ पर देख सकते हैं इसमें दो सनवाइजर दिए गए हैं जो ड्राइवर और को ड्राइवर को डायरेक्ट धूप से बचाते हैं और ड्राइविंग के समय एक सहूलियत प्रदान करते हैं। और छत में भी काफ़ी अच्छा काम इस गाड़ी में हुआ है। गाड़ी के जनरल वॉक अराउंड को अभी आपने देखा। अभी हम देखेंगे इस गाड़ी के टेक्निकल स्पेसिफिकेशंस को। इस गाड़ी में आपको F M two point six R engine मिलता है जो फोर सिलेंडर कॉन्फ़िगरेशन में आता है, जिसकी डिस्प्लेसमेंट कैपेसिटी 2596 सीसी की है। इस गाड़ी में आपको मैक्सिमम पावर 115 एचपी की मिल जाती है। और इसके अलावा टॉर्क की बात करें तो इस गाड़ी में आपको 350 न्यूटन मीटर्स का टॉर्क मिलता है। गाड़ी के सस्पेंशन की बात करते हैं तो इस गाड़ी में आपको फ्रंट और रियर साइड में लीफ स्प्रिंग सस्पेंशन मिलता है, जो इस गाड़ी को स्टेबल रखने के लिए मदद करता है। और इसके अलावा गाड़ी के ब्रेक्स की बात करें तो इस गाड़ी में आपको फ्रंट साइड में डिस्क ब्रेक्स और रियर साइड में ड्रम ब्रेक्स मिलते हैं। इस गाड़ी के कार्गो बॉक्स की बात करें तो इस गाड़ी की कार्गो बॉक्स की लेंथ है 4653 मिलीमीटर्स, विड्थ है 1680 मिलीमीटर्स और हाइट है 1830 मिलीमीटर्स। गाड़ी का ग्राउंड क्लियरेंस है 200 मिलीमीटर्स। इसके अलावा गाड़ी के ग्रॉस व्हीकल वेट की बात करें तो इस गाड़ी में आपको 4375 किलोग्राम्स का ग्रॉस व्हीकल वेट मिलता है। और पेलोड कैपेसिटी की बात करें तो इस गाड़ी में आपको 1800 किलोग्राम यानी 1.8 टन का पेलोड कैपेसिटी मिलता है। इस गाड़ी में आपको 70 लीटर्स का फ्यूल टैंक मिलता है और ये गाड़ी BS6 होने के कारण इस गाड़ी में आपको एड ब्लू यानी यूरिया भी डालना पड़ेगा। चलिए अब जानते हैं इस गाड़ी की कीमत के बारे में। इस गाड़ी की कीमत शुरू होती है तेरह लाख रुपए से और खत्म होती है पंद्रह लाख रुपए तक। और एक बात का ध्यान रखिए, इस गाड़ी में आपको स्लाइडिंग डोर और विदाउट स्लाइडिंग डोर का भी ऑप्शन दिया गया है, जिसकी मदद से आप अपने हिसाब से गाड़ी ले सकते हैं। अगर आपको हमारा ये वीडियो अच्छा लगा होगा तो आप इस वीडियो को लाइक कर सकते हैं और अगर आप चैनल पे नए होगे तो चैनल को सब्सक्राइब करके आप हमें सपोर्ट कर सकते हैं। आपका बहुमूल्य समय देने के लिए धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।